मध्यप्रदेश काँग्रेस के इस दिग्गज कैबिनेट मंत्री को मंत्री पद से हटाने की कवायद हुई तेज। मंत्रिमंडल में हो सकता है बड़ा फेरबदल। तो स्वागत है आपका Gyan Mitram News में और मैं हूं आपका ज्ञान मित्र Kuldeep pandey. दर्शकों, आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मुख्यमंत्री कमलनाथ सरकार के मध्यप्रदेश के कांग्रेस के इस दिग्गज कैबिनेट मंत्री को मंत्री पद से हटाने की कवायद हुई तेज। मंत्रिमंडल में हो सकता है बड़ा फेरबदल। का पूरी जानकारी जाने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्यप्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। चलिए दोस्तों, से आए शुरू करते हैं आज का विषय, जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। दर्शकों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें ताकि सभी जानकारी से लाभान्वित हो सके। आइए जान लेते हैं पूरे अपडेट को विस्तार से। दोस्तों, एक तरफ पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और उमंग सिंघार का विवाद कांग्रेस की केंद्रीय अनुशासन समिति के पास पहुंच गया है। पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी ने इस मामले की जांच अनुशासन समिति के अध्यक्ष ए के एंटनी को सौंपी है। वहीं दूसरी तरफ से खबर आ रही है कि उमंग सिंघार के खिलाफ कोई कई विधायकों और मंत्रियों ने सोनिया गांधी को पत्र लिखा है। शिकायत पत्र में कहा गया है कि उमंग सिंघार सरकार को अस्थिर करना चाहते हैं। सोनिया गांधी इस पूरे मामले से नाराज हो गई हैं। माना जा रहा है कि आने वाले दिनों में उमंग सिंघार की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। दरअसल बीते दिनों कमलनाथ सरकार में वन मंत्री उमंग सिंघार ने पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह के खिलाफ मोर्चा खोल दिया था और एक के बाद एक कई गंभीर आरोप लगाए थे, जिसके बाद खूब बवाल मचा था। भोपाल से दिल्ली तक हड़कंप मच गया था और देश भर में कांग्रेस की किरकिरी हुई थी। इसी के बाद हाईकमान के निर्देश पर सीएम कमलनाथ ने सिंघार को बुला बुलाकर शांत करने की नसीहत दी थी और विवाद को खत्म करने का कहा था। लेकिन अब जब पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह ने पीसी कर अपनी बात रखी तो और अनुशासन में रहने की बात कही तो उमंग सिंघार ने फिर ट्वीट कर घमासान मचा दिया। अब मामला ठंडा होता है कि शनिवार को दिग्विजय सिंह समर्थक ने राजधानी में पोस्ट लगाकर फिर विवाद को हवा दे दी। बताया जा रहा है कि दिग्विजय सिंह ने सोनिया गांधी के सामने मामले की जानकारी देते हुए कहा कि वो इस पूरे घटनाक्रम में से बेहद दुखी हैं। इसके बाद शनिवार को लगातार हो रही बयानबाजी की रिपोर्ट लेकर मुख्यमंत्री कमलनाथ ने दिल्ली में पार्टी की राष्ट्रीय अध्यक्ष सोनिया गांधी से मुलाकात की है। उन्होंने प्रदेश में चल रहे सियासी घमासान की सभी जानकारी सोनिया को दी है और मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा, कहा है कि पार्टी नेताओं द्वारा दिए गए बयानों और अनुशासन अनुशासनहीनता के सारे मामले अनुशासन समिति को सौंप दिए गए हैं। इस समिति के अध्यक्ष कांग्रेस के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री, केंद्रीय मंत्री ए के एंटनी हैं। अब एंटनी अब फैसला करेंगे कि जिन लोगों ने भी अनुशासनहीनता की है उनके साथ कौन सी कड़ी कार्रवाई की जाए। नाथ ने इस संकेत के से साफ की है कि जल्द ही अनुशासन समिति पूर्व मुख्यमंत्री दिग्विजय सिंह और उमंग सिंघार से उनका पक्ष पूछेगी और उनके बाद निर्णय लेगी। एंटनी अपनी रिपोर्ट अब पार्टी आलाकमान को सौंपेगी। नाथ से जब यह पूछा गया कि आ, क्या दोषियों पर कड़ी कार्रवाई होगी तो उन्होंने कहा, इतना ही कहा कि यह मामला अब अनुशासन समिति देखेगी। सूत्रों के अनुसार सोनिया गांधी ने विवाद खत्म करने के बाद जल्द ही कमलनाथ मंत्रिमंडल में फेरबदल करने के लिए कहा है। सोनिया गांधी ने तय किया है madhyapradesh के लिए कांग्रेस अध्यक्ष का ऐलान 10 से 13 सितंबर के बीच हो जाएगा। उन्होंने इस मामले पर चर्चा के लिए मध्यप्रदेश काँग्रेस के वरिष्ठ नेता और पश्चिमी उत्तर प्रदेश के प्रभारी ज्योतिरादित्य सिंधिया को मुलाकात के लिए 10 सितंबर को बुलाया है। बताया जा रहा है कि सोनिया गांधी उनसे चर्चा के बाद पार्टी अध्यक्ष के पद के लिए फैसला करेंगे। इसके बाद साथ मंत्रिमंडल को लेकर भी चर्चा हो सकती है। ऐसे में माना जा रहा है कि पार्टी द्वारा बड़ी कार्रवाई करते हुए उमंग सिंघार को मंत्री पद से हटाया जा सकता है।